नमस्कार दोस्तों, Infratalks के बहुत ही फ्रेश एपिसोड में आपका स्वागत है। तो चलिए शुरू करते हैं। आज की दोस्तों सबसे पहली अपडेट निकल कर आ रही है महाराष्ट्र स्टेट में बनने वाले एक New Link Road से रिलेटेड, जहां पर दोस्तों मुंबई ट्रांस हार्बर सी लिंक को मुंबई पुणे एक्सप्रेसवे से कनेक्ट करने के लिए महाराष्ट्र गवर्नमेंट के द्वारा एक New Link Road अप्रूव कर दिया गया है और इसके कंस्ट्रक्शन के लिए two thousand six hundred forty nine crore rupees भी एलोकेट कर दिए गए हैं। दोस्तों as of now Mumbai trans harbour sea link का जो काम है वो seventy to seventy five percent तक कंप्लीट हो गया है और मुंबई ट्रांस हार्बर सी लिंक जो कि मुंबई के सेवरी से नवी मुंबई के नेवा शेरा के बीच में बन रहा है, तो नवी मुंबई साइड पर जो नेवा शेरा है यहीं से कुछ किलोमीटर के डिस्टेंस पर जो मुंबई पुणे एक्सप्रेसवे है वो पास होता है। कहा ऐसा गया है कि एक बार जब ये New Link Road बनकर तैयार हो जाएगा तो जो ट्रैवलर्स मुंबई से पुणे की तरफ ट्रैवल कर रहे होंगे वो ठाणे एंड नवी मुंबई को एंटर किए बिना ही डायरेक्टली पुणे तक ट्रैवल कर पाएंगे और इसी मेन रीजन के चलते इस लिंक रोड का कंस्ट्रक्शन किया जाना है। कहा ऐसा भी गया है कि जब एक बार ये बनकर तैयार हो जाएगा तो आप देखेंगे कि नवी मुंबई में जो ट्रैफिक कंजेशन है वो काफ़ी मात्रा तक कम हो जाएगा। As of now M M R D A को इसको कंस्ट्रक्ट करने का काम सौंपा गया है, जो कि currently Mumbai trans harbour sea link का कंस्ट्रक्शन कर रही है। और उनके द्वारा कहा ऐसा गया है कि मुंबई ट्रांस हार्बर सी लिंक का कंस्ट्रक्शन वर्क जब ऑलमोस्ट नाइन्टी परसेंट तक कंप्लीट हो जाएगा तब इसका भी कंस्ट्रक्शन स्टार्ट कर दिया जाएगा। अगली दोस्तों अपडेट निकल कर आ रही है हमारी रेलवेज को लेकर, जहां पर दोस्तों हमारे देश में इलेक्ट्रिक मोबिलिटी को पुश करते हुए रेलवेज के द्वारा डिसाइड किया गया है कि वो रेलवे स्टेशन पर ईवी चार्जिंग स्टेशन को इंस्टॉल करेंगे और इनिशियली हमारे देश के बत्तीस रेलवे स्टेशन को इसके लिए सिलेक्ट किया गया है। दोस्तों जैसा कि आप जानते हैं कि हमारे देश के ईवी सेक्टर को सक्सेसफुल बनाने के लिए लार्ज स्केल पर ईवी चार्जिंग infrastructure की जरूरत है, जो कि एज ऑफ now हमारे देश में बहुत ही कम स्केल पर फैला हुआ है। और इसी मेन रीजन के चलते हैदराबाद स्टेशन पर एक ईवी चार्जिंग स्टेशन को इंस्टॉल कर दिया गया है, जो साउथ सेंट्रल रेलवे जोन के अंडर में आता है। और अब साउथ सेंट्रल रेलवे जोन के सिकंदराबाद डिवीजन के द्वारा ये डिसाइड किया गया है कि वो उनके रिस्पेक्टिव एरिया में बत्तीस स्टेशन पर ये जो ईवी चार्जिंग स्टेशन है इनको इंस्टॉल करेंगे। कहा ऐसा गया है कि वारंगल, बीदर, करीमनगर, खम्मम, लातूर रोड, जहीराबाद, महबूबाबाद, नेकलेस रोड ये कुछ मेन स्टेशन हैं जहां पर सबसे पहले ईवी चार्जिंग स्टेशन बनते हुए देखने को मिलेंगे। तो देखते हैं कि ओवरऑल इनको कब तक सेटअप किया जाता है। बढ़ते हैं दोस्तों अगले अपडेट की तरफ जो निकल कर आ रही है Indian cement producer UltraTech cement को लेकर, जहां पर दोस्तों हमारे देश में उनके बिजनेस growth को देखते हुए इनके द्वारा डिसाइड किया गया है कि वो उनकी सीमेंट कैपेसिटी को और भी एक्सपांड करेंगे और इसके लिए आने वाले कुछ समय के अंदर अंदर इनके द्वारा twelve thousand eight hundred eighty six crore rupees की इन्वेस्टमेंट की जाएगी। दोस्तों as of now UltraTech cement हमारे देश का लार्जेस्ट सीमेंट प्रोड्यूसिंग कंपनी है, जो कि हमारे देश की दूसरी सीमेंट कंपनी से काफ़ी ज़्यादा आगे है और ये हमारे देश की इकलौती कंपनी है जिनकी cement capacity hundred million tons per annum से ऊपर है। और अब twelve thousand eight hundred eighty six crore rupees spend करके ये इनकी जो सीमेंट कैपेसिटी है उसको twenty two point six million tons per annum तक और भी इंक्रीज कर देंगे, जिसमें ब्राउनफील्ड एंड ग्रीनफील्ड दोनों एक्सपेंशन किए जाएंगे। ओवरऑल इस एक्सपेंशन के बाद इनकी जो कैपेसिटी होगी वो one fifty nine point two five million tons per annum तक पहुंच जाएगी, जो कि काफ़ी बड़ी कैपेसिटी होती है। ऐसा गया है कि इस प्रोजेक्ट के अंतर्गत वो new grinding units, clinker units, bulk terminus इन सभी चीज़ों को सेटअप करेंगे और फाइनेंशियल ईयर दो हज़ार बाईस तेईस यानी कि इसी फाइनेंशियल ईयर के अंदर अंदर इनके सभी प्रोजेक्ट्स कंप्लीट हो जाएंगे।
अगली दोस्तों अपडेट निकल कर आ रही है South Korean car maker Kia Motors को लेकर, जहां पर दोस्तों हमारे देश में बेहतरीन रिस्पांस देखते हुए इनके द्वारा भी अब डिसाइड किया गया है कि ये हमारे देश में उनके इलेक्ट्रिक व्हीकल्स की प्रोडक्शन स्टार्ट करेंगे और इसके लिए प्लान्स भी रेडी कर लिए गए हैं। दोस्तों kia मोटर्स है, इन्होंने कुछ समय पहले ही हमारे देश में एंट्री मारी है और जैसा कि आप जानते हैं कि आज के समय में जो ऑटोमोबाइल सेक्टर है उसमें काफ़ी बड़ा शिफ्ट देखने को मिल रहा है और इंडिया भी एक काफ़ी बड़ा मार्केट है, तो इसी के चलते कंपनी चाहती है कि इनकी हमारे देश के ईवी सेक्टर में अर्ली प्रेजेंस बन जाए। और साथ साथ इन्होंने कल ही इनकी जो ईवी थी वो हमारे देश में लॉन्च की थी और इनको उस ईवी की प्री बुकिंग को लेकर काफ़ी बेहतरीन रिस्पॉन्स देखने को मिला है। और ऑलमोस्ट जितना इनके द्वारा टारगेट सेट किया गया था पूरे साल के लिए, पहले दिन ही उससे तीन गुना ज़्यादा बुकिंग्स हुई हैं। और इसी मेन रीजन के चलते इनके द्वारा डिसाइड किया गया है कि ये अब हमारे देश में उनकी जो इलेक्ट्रिक व्हीकल्स है उनकी प्रोडक्शन भी स्टार्ट करेंगे और दो हज़ार पच्चीस तक ये हमारे देश में उनकी इलेक्ट्रिक व्हीकल्स की प्रोडक्शन भी स्टार्ट कर देंगे। अगली दोस्तों अपडेट निकल कर आ रही है हमारे सर्विस सेक्टर से रिलेटेड, जहां पर दोस्तों s and P global ने उनके Indian service P M I index में कहा है कि लगातार टेंथ मंथ भी हमारे देश के जो सर्विस सेक्टर एक्टिविटीज़ हैं वो कंटिन्यूसली इंक्रीज कर गई हैं और मई मंथ में हमारे सर्विस सेक्टर की एक्टिविटीज़ में जो growth देखने को मिला है वो पिछले ग्यारह सालों में स्ट्रॉन्गेस्ट growth है। सो बेसिकली दोस्तों इस तरह की जो ज़्यादातर न्यूज़ है मैं कवर नहीं करता हूँ क्योंकि इस तरह की जो रिपोर्ट्स है वो मंथ बाय मंथ रिलीज होती रहती हैं। लेकिन जैसा कि आप जानती हैं कि लास्ट फाइनेंशियल के क्वार्टर फोर में हमारा जो इकोनॉमिक growth था वो फोर पॉइंट वन परसेंट का देखने को मिला था, जो कि एक तरह का स्लो डाउन था। और साथ साथ आप ये भी जानते हैं कि वर्ल्ड में इन्फ्लेशन रिकॉर्ड लेवल पर पहुंच गई है। इस सब चीज़ों के बावजूद भी हमारे देश का जो सर्विस सेक्टर है वो काफ़ी बेहतर ढंग से परफॉर्म कर रहा है, जो कि ये शो करता है कि हमारे देश का सर्विस सेक्टर काफ़ी बेहतरीन फेज में है। और इसको लेकर कहा गया है कि मई में हमारा जो पी एम आई इंडेक्स आया है सर्विस सेक्टर का वो अट्ठावन पॉइंट नौ पॉइंट्स पर पहुंच गया है, जबकि अप्रैल में सत्तावन पॉइंट नौ पॉइंट्स पर था। और अगर मई के डेटा को आप पिछले ग्यारह साल के मई के डेटा से कंपेयर करें तो ये सबसे स्ट्रॉन्गेस्ट growth रहा है। अगली दोस्तों अपडेट निकल कर आई है हमारे देश के मर्चेंडाइज एक्सपोर्ट्स को लेकर, जहां पर दोस्तों हमारी मिनिस्ट्री ऑफ कॉमर्स इंडस्ट्री के द्वारा मई मंथ का जो मर्चेंडाइज एक्सपोर्ट डेटा है वो भी रिलीज कर दिया गया है। और इसमें इनके द्वारा कहा ऐसा गया है कि मई में हमारे जो मर्चेंडाइज एक्सपोर्ट्स हैं वो सैंतीस पॉइंट तीन बिलियन डॉलर्स रिकॉर्ड किए गए हैं, जो कि ईयर ऑन ईयर बेसिस पर पंद्रह पॉइंट चार छह परसेंट ग्रो हुए हैं अगर आप इसे मई दो हज़ार इक्कीस से कंपेयर करते हैं। दोस्तों जैसा कि आप जानती हैं कि अप्रैल मंथ में हमारे जो एक्सपोर्ट्स थे वो चालीस बिलियन डॉलर्स क्रॉस कर गए थे, लेकिन इस मई मंथ में सैंतीस पॉइंट तीन बिलियन डॉलर्स के देखने को मिले हैं और इसमें कोई बड़ा डिक्लाइन नहीं देखने को मिला है। और आने वाले मंथ्स में आप ये भी देखेंगे कि इसी तरह से आपको फ्लक्चुएशन देखने को मिलती रहेंगी। लेकिन अगर आप इसे मई दो हज़ार इक्कीस से कंपेयर करते हैं तो उसके कंपैरिजन में ये merchandise exports almost five billion dollars ज़्यादा हैं, क्योंकि मई दो हज़ार इक्कीस में thirty two point three billion dollars के थे, जबकि इस मई मंथ में thirty seven point three billion dollars के रहे हैं। थोड़ा सा आपको मैं और बताऊं तो इसमें engineering goods, petroleum products, gems and jewelleries, chemicals, textile, pharmaceutical, इन सब के growth में काफ़ी बेहतरीन रिस्पॉन्स देखने को मिला है। और सिमिलरली हर बार की तरह हमारे इंपोर्ट्स भी एक्सपोर्ट्स के मुकाबले में काफ़ी ज़्यादा इंक्रीज कर गए हैं और इस मई मंथ में हमारे imports sixty point six two billion dollars record किए गए हैं, जो कि ईयर ऑन ईयर बेसिस पर fifty six point one four percent grow हुए हैं। और ये हमारे फॉरेन ट्रेड के लिए आज भी एक काफ़ी बड़ी प्रॉब्लम है। इसके चलते मई मंथ में जो ट्रेड डेफिसिट है वो भी twenty three point three three billion dollars पर पहुंच गया है।
बढ़ते हैं दोस्तों अगले अपडेट की तरफ जो निकल कर आ रही है UP Investor Summit से रिलेटेड, जहां पर दोस्तों यूपी स्टेट में और भी इन्वेस्टमेंट्स को अट्रैक्ट करने के लिए हमारे प्राइम मिनिस्टर जी के द्वारा UP Investor Summit को लॉन्च कर दिया गया है और यहां पर उनके द्वारा अस्सी हज़ार करोड़ रुपये से ज़्यादा के जो इन्वेस्टमेंट प्रोजेक्ट्स हैं वो लॉन्च किए गए हैं। दोस्तों ये यूपी की थर्ड इन्वेस्टर समिट है, इससे पहले ट्वेंटी एटीन में और वहीं दूसरी ट्वेंटी नाइनटीन में ऑर्गेनाइज करवाई गई थी और इस बार जो थर्ड है वो दो हज़ार बाईस में ऑर्गेनाइज करवाई गई है। और इस बार overall one thousand four hundred six investment projects launch किए गए हैं। थोड़ा सा मैं आपको डिटेल में बताऊं तो कहा ऐसा गया है कि एम एस एम ई के ऊपर खास फोकस रहेगा और इसके लिए four thousand four hundred fifty nine crore rupees, सात डाटा सेंटर्स के लिए nineteen thousand nine hundred twenty eight crore और थर्टीन infrastructure प्रोजेक्ट्स के लिए six thousand six hundred thirty two crore, agriculture के लिए eleven thousand two hundred ninety seven crore, I T and electronics के लिए seven thousand eight hundred seventy six crore और वहीं मैन्युफैक्चरिंग इंडस्ट्रीज़ के लिए six thousand two hundred twenty seven crore rupees के इन्वेस्टमेंट प्रोजेक्ट्स लॉन्च किए गए हैं। अगली दोस्तों अपडेट निकल कर आ रही है इंडिया बांग्लादेश ट्रेड से रिलेटेड, जहां पर दोस्तों हमारी रेलवेज के न्यू प्रोडक्ट्स को देखते हुए बांग्लादेश के द्वारा फिजिबिलिटी एक्सप्लोर की जा रही है कि वो हमारी indianrailways के जो ट्रेन सेट्स हैं उनको प्रोक्योर करेंगे और जल्दी ही इनके द्वारा indianrailways को ऑर्डर भी दिया जाना है। तो दोस्तों थोड़ा सा मैं आपको इसका कॉन्टेक्स्ट दूं तो कुछ समय पहले आपने देखा होगा कि हमारी रेलवेज के द्वारा नेपाल एंड श्रीलंका को कुछ ट्रेन सेट्स एक्सपोर्ट किए गए थे और सिमिलरली उसी की तरह और उसी के बेसिस पर बांग्लादेश के द्वारा डिसाइड किया गया है कि वो भारत से ट्रेन सेट्स को प्रोक्योर करेंगे। और कुछ दिन पहले बांग्लादेश का एक डेलीगेशन स्पेसिफिकली उनकी जो रेलवे मिनिस्ट्री थी वो हमारी आई सी एफ चेन्नई में विजिट करने आए थे और वहाँ पर उन्होंने हमारी आई सी एफ के प्रोडक्ट्स एंड ट्रेन सेट्स को देखते हुए ये फिजिबिलिटी एक्सप्लोर की है कि वो किस तरह के प्रोडक्ट्स एंड किस तरह के जो ट्रेन सेट्स हैं उनको प्रोक्योर करेंगे। और कहा ऐसा गया है कि अगर हमारी रेलवेज को ये ऑर्डर मिलता है तो हमारी रेलवेज के एक्सपोर्ट्स के लिए काफ़ी बड़ा पुश होगा। आज की दोस्तों लास्ट अपडेट निकल कर आ रही है जम्मू एंड श्रीनगर metrolite से रिलेटेड, जहां पर दोस्तों हमारी Ministry of Housing and Urban Affairs के द्वारा इन दोनों metrolite प्रोजेक्ट्स के लिए जो फॉर्मेलिटीज़ हैं वो कंप्लीट कर ली गई हैं और अब जल्दी ही इनको अप्रूवल के लिए हमारी यूनियन कैबिनेट के सामने रखा जाएगा। दोस्तों जम्मू के लिए जो metrolite है वो तेईस किलोमीटर का कॉरिडोर प्लान किया गया है, जबकि श्रीनगर के लिए पच्चीस किलोमीटर का metrolite कॉरिडोर प्लान किया गया है। As of now Jammu metrolite का जो काम है वो श्रीनगर के मुकाबले काफ़ी आगे पहुंच गया है, क्योंकि हमारी पी आई बी के द्वारा भी इसको अप्रूवल दे दी गई है। कहा ऐसा गया है कि इनिशियली जो जम्मू metrolite होगी वो बड़ी ब्राह्मण तक ही बनकर तैयार होगी और इसको नेक्स्ट फेज में विजयपुर एम्स तक एक्सपांड कर दिया जाएगा। और वहीं बात करें श्रीनगर metrolite के बारे में तो उसका भी प्रपोजल बनकर तैयार हो गया है। अब दोनों प्रपोजल हमारी यूनियन कैबिनेट के सामने रखे जाएंगे और अगर वहां से अप्रूवल मिलती है तो ten thousand five hundred ninety nine crore rupees spend करके इन दोनों metrolite प्रोजेक्ट्स को कंप्लीट कर दिया जाएगा। तो दोस्तों आज की वीडियो में बस इतना ही। अगर आप अपनी तरफ से कोई अपडेट सबमिट करना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक पर क्लिक करके सबमिट कर सकते हैं। और अगर आज की वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद आपका वीडियो को देखने के लिए।